दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं GK के टॉप 28 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। आप लोग ध्यान से पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा और कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पा रहे हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये वीडियो रात में 9 बजे आती है only top study YouTube channel पर। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, शाहजहां की बेगम मुमताज महल, जिसकी याद में ताजमहल बनवाया गया था, की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो पहले क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो सही आंसर रहेगा बुरहानपुर में, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा। और आप लोग खुद से भी ट्राई करते रहिएगा, अगर आपको आंसर पता है किसी भी क्वेश्चन का तो कमेंट बॉक्स में तुरंत ही बता देना। दूसरा क्वेश्चन है, बिहू किसका मुख्य पर्व है? बिहू किसका मुख्य पर्व है? दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिहू दोस्तों मुख्य पर्व है असम का, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, नौरोज त्योहार किस आ, से संबंधित है? नौरोज त्योहार किससे संबंधित है? तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा पारसी से, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, अंग्रेजों से मुक्ति से पाने के लिए आज़ाद हिंद की फौज की स्थापना किसने की थी? क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? अंग्रेजों से मुक्ति से पाने के पहले आज़ाद हिंद फौज की स्थापना किसने की थी? सही आंसर रहेगा चंद्रशेखर आज़ाद जी ने, यानी कि बी सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और अंग्रेजों के मध्य युद्ध किस सन में हुआ था? पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अट्ठारह में। पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप हमारी Master PDF ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, Master PDF के अंदर आपको सारे सब्जेक्ट मिलेंगे, आप यहाँ पर पढ़ के देख सकते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट मिलने वाले हैं। और इसमें Current Affairs 2024 की रहेगी, वो भी Topic Wise, यानी कि हर एक टॉपिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स इसमें आपको मिल जाएंगे जनवरी से सितंबर मंथ तक के, ठीक है। और ये जो इस PDF का प्राइस है दोस्तों वन सेवेंटी रुपीज़ है। बारकोड से भी पेमेंट कर सकते हैं आसानी से, वो नंबर पे भी पेमेंट कर सकते हैं, बट सबसे पहले आप हमें इस नंबर पर Message करेंगे। इस नंबर पर Message करने के बाद में, और Message में लिखना है सर मुझे Master PDF लेनी है, चाहे आप SSC के किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, Railway के किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, या कोई भी स्टेट का कोई भी एग्ज़ाम है, हर एक एग्ज़ाम के लिए PDF आपको यहाँ से मिल जाएगी। Message कर लेना।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक अवेलेबल है, उस पर भी क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने टीपू सुल्तान पर किस सन में विजय प्राप्त की थी? सही आंसर क्या रहेगा? सत्रह सौ बानवे में, यानी कि C is the right answer. सातवां क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में पहला व्यापार केंद्र किस स्थान पर बना? ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में पहला व्यापार केंद्र दोस्तों किस स्थान पर बना? तो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा सूरत, यानी कि B is the right answer. आठवां क्वेश्चन है, मुगल काल की राजभाषा कौन सी थी? सही आंसर रहेगा दोस्तों फारसी, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों सही आंसर क्या रहेगा आपका? 24 दिसंबर को, डी करेक्ट आंसर रहेगा। दसवां क्वेश्चन है, पाकिस्तान ने पीओके स्थित किस मंदिर के लिए कॉरिडोर खोलने की मंजूरी दी है? पाकिस्तान ने पीओके स्थित किस मंदिर के लिए कॉरिडोर खोलने की मंजूरी दी है? तो राइट आंसर रहेगा शारदा मंदिर, यानी कि दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किस राज्य के सबरीमाला मंदिर के बोर्ड ने हर उम्र की महिलाओं को मंदिर में प्रवेश करने के कोर्ट के फैसले को स्वीकार कर लिया है? ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा केरल के, यानी कि B is the right answer. Question number बारह है, सबसे लंबी तटरेखा किस राज्य की है? सबसे लंबी तटरेखा किस राज्य की है? बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गुजरात राज्य की है, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। भारतीय पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? सेशन आपको अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर रहेगा 25 जनवरी को, यानी कि सी करेक्ट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, सांची का स्तूप किसने बनाया था? सांची का स्तूप किसने बनाया था? सही आंसर रहेगा अशोक ने, यानी कि बी करेक्ट आंसर रहेगा। जातक किसका ग्रंथ है? जातक किसका ग्रंथ है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों जातक है ग्रंथ बोध का, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा।
सोलहवां क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने की अनुमति किस सन में मिली? ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने की अनुमति दोस्तों 1625 में मिली थी। बी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारत में चावल कृषि क्षेत्र में उत्तर प्रदेश की कोटि है। सही आंसर रहेगा दोस्तों प्रथम, यानी कि ए करेक्ट आंसर रहेगा। हिंदू व जैन धर्म में ब्रह्मांड का केंद्र किसे माना जाता है? सही आंसर रहेगा मेरु पर्वत को। अठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? सही आंसर रहेगा सारनाथ में। उन्नीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा। बीसवां क्वेश्चन है, गुप्त शासकों की सरकारी भाषा क्या थी? सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? गुप्त शासकों की सरकारी भाषा संस्कृत थी। बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, महावीर की माता कौन थी? महावीर की माता कौन थी? इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा विशला, यानी कि B is the right answer. बाईसवां क्वेश्चन है, चरक किसके राज्य चिकित्सक थे? चरक किसके राज्य चिकित्सक थे? बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कनिष्क के, यानी कि डी करेक्ट आंसर रहेगा। तेईसवां क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? सही आंसर रहेगा मैसूर का। तेईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी रहेगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? सही आंसर रहेगा नौ मई, यानी कि C is the right answer. पच्चीसवां क्वेश्चन है, त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है?
सही आंसर रहेगा बौद्धों से, यानी कि D is the right answer. छब्बीसवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर रहेगा 24 अप्रैल को। छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर डी रहेगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन था? सही आंसर रहेगा सर सैयद अहमद। सत्ताईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी रहेगा। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर रहेगा 9 अगस्त को, यानी कि C is the right answer. देखिए 28 में से आप लोगों ने कितने सही किए हैं कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताएगा, ठीक है। मुगल काल की राजभाषा कौन सी थी, ये आप लोगों के लिए एक टेस्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक टेस्ट सीरीज नहीं ली है तो हमारे Only Top Study App पर आप लोग जा कर के टेस्ट सीरीज ले सकते हैं किसी भी एग्ज़ाम के लिए सबसे कम प्राइस में। और Master PDF के लिए मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, हमें इस नंबर पे अभी Message कर लेना। आप अगर किसी भी टाइम तक इस वीडियो को देख रहे होंगे, ग्यारह साढ़े ग्यारह तक भी देख रहे होंगे, तब भी आप Message कर लेना, आपको तुरंत ही रिप्लाई मिल जाएगा हमारी टीम से। इसमें सारे के सारे सब्जेक्ट रहेंगे और आप जिस एग्ज़ाम के लिए चाहते हैं वो लिख देना कि सर मुझे, अ, मान लीजिए SSC MTS के लिए PDF चाहिए या SSC GD के लिए चाहिए, जिस भी एग्ज़ाम के लिए चाहिए आप लिख के इस नंबर पे भेज दीजिए, आपको बारकोड मिलेगा, वही PDF आपको व्हाट्सएप पर भेज दी जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी Master PDF का लिंक अवेलेबल है, जिस पर आप क्लिक करके पेमेंट करके PDF ले सकते हैं। सेशन अच्छा लगे तो लाइक शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।